दिल को दहला देने वाला ayodhya का भदरसा कांड। जैसा कि मित्रों आपको पता है कि भदरसा में एक बच्ची से, नाबालिग बच्ची के साथ गलत काम किया जाता है। 24 महीने का उसको गर्भ ठहरता है। पीड़िता की माँ एफआईआर दर्ज कराने के लिए चौकी में जाती है, लेकिन चौकी जो अपराधी था, जिसने अपराध किया था, उसी के घर में थी, रिपोर्ट नहीं लिखी जाती है। चार दिन तक परेशान रहती है। जब भी वो चौकी में जाती है तो पहले से मोईद खान वहाँ पर बैठा मिलता है। मामले को दबा दिया जाता है, उसको धमकी दी जाती है, लेकिन कुछ समाज सेवियों की मदद से पीड़िता आगे बढ़ती है। बात मीडिया में आती है कि मीडिया में आने के बाद पुलिस सक्रिय होती है। जो पुलिस मुबीद खान का बचाव कर रही थी, वो पुलिस मुबीद खान और उसके नौकर राजू खान जो बेकरी में काम करते थे, दोनों को अरेस्ट कर लिया जाता है। बच्ची को दो महीने का गर्भ था। हालांकि बच्ची का अब गर्भ जो धारण की थी, भ्रूण को ख़त्म कर दिया गया। बच्ची अपने घर पे आ गई है, भारी पुलिस सिक्योरिटी के बीच में अपने घर पर है। उसकी माँ न किसी से मिल रही है, न बच्ची किसी से मिल, बच्ची तो खैर बातें नहीं थी, वो विक्टिम है, न मिल रही है। उसकी बहन जो बात कर रही थी उसने भी बात करना बंद कर दिया। भारी पुलिस का पहरा है। कल कोर्ट में सुनवाई होनी थी, लेकिन कुछ पेपर ना आने की वजह से और जज साहिबा के ना होने की वजह से 22 तारीख को सुनवाई टल गई है। इसकी डेट अब 22 अगस्त लग गई है। 22 अगस्त को इसकी सुनवाई होनी है। लेकिन इसमें सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है DNA रिपोर्ट। सपा जो कि बचाव की मुद्रा में है, उसके मुखिया अखिलेश यादव का कहना है कि डीएनए जांच करा लिया जाए। DNA रिपोर्ट अभी नहीं आई है। ऐसा लगता है मुबीद खान के पक्ष के लोगों से या सपा जो बचाव की मुद्रा में है उसकी तरफ से कि DNA रिपोर्ट आ जाएगी तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। मित्रों आपको बता दूं, ऐसा नहीं है। DNA report is not sufficient. DNA report किसी अपराधी को बचाने के लिए पर्याप्त नहीं है। सबसे बड़ी चीज़ है पॉक्सो एक्ट में बच्ची का बयान। वो पीड़िता जो बयान एक सौ चौंसठ जो परिवर्तित धारा इस समय एक सौ तिरासी हो गई, जिसका भी नाम वो ले लेगी उसको बचना नहीं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि DNA रिपोर्ट मुइन से ना मिली तो मुइन बच जाएगा, राजू खान से मिल गई तो राजू खान तो जाएगा किंतु मुबीन बचेगा। ऐसा नहीं, चाहे वो DNA रिपोर्ट मुबीन से मिले तब भी राजू खान को जाना है, राजू खान से मिले तब भी मुबीन को जाना है, क्योंकि और दोनों से भी ना मिले आपको पता है कि राजू खान ने बच्ची को ले जाकर नशे की हालत में दो महीना तक दोनों ने उसके साथ गलत काम किया। गलत काम में हो सकता है इन दोनों के अलावा और भी एक दो लोग रहें, DNA रिपोर्ट उनसे टैली करें। तो ऐसी परिस्थिति मित्रों, एक सौ चौंसठ का बयान, क्योंकि बच्ची ने जब होश में आई तो उसने खाली इन्हीं दोनों को देखा, तीसरे को देखा ही ना हो। इसलिए DNA रिपोर्ट एक वैज्ञानिक आधार तो आज के समय में बन सकता है, लेकिन जो मेरा कानून कहता है, कानून के हिसाब से एक सौ चौंसठ का बयान नाबालिग बच्ची है उसका पर्याप्त है किसी को सजा दिलाने के लिए। ये कहना कि DNA रिपोर्ट सेव कर देगी, ऐसा नहीं। राजनीति खूब हो रही है। आपको पता है कि पता होना चाहिए कि भदरसा मिल्कीपुर विधानसभा जहां पर उपचुनाव होना है, सटी विधानसभा है, और निश्चित रूप से भदरसा कांड का असर तो पड़ना ही पड़ना है। सपा का कहना है कि ये राजनीतिक लाभ लेने के लिए बीजेपी फंसा रही है। मुबीद खान के लोगों का भी कहना है कि गलत तरीके से फंसाया गया, सत्तर साल के आदमी कर क्या सकते हैं। उनकी बासठ से सत्तर एज भी बड़ा डाउट है। मुबीद खान की पत्नी का यह बयान है कि चूँकि मैं पत्नी हूँ, हमको तो पता ही हमारे वो पद कमज़ोर हैं, सत्तर साल की उम्र में कोई इस तरह के कुकृत्य कर ही नहीं सकते हैं, उनके अक्षम है पूरी तरह से। लेकिन ये मेडिकल रिपोर्ट बताएगी। हालांकि राजनीतिक बाजार गर्म है, बगल में कटेहरी और इधर मिल्कीपुर विधानसभा, दोनों की कमान मुख्यमंत्री योगी आदित्य ने संभाल रखा है। सत्ता पक्ष को लगता है कि इसका लाभ मिलेगा, इसलिए इस मुद्दे को हवा देने में लगा है, और विपक्ष ये सिद्ध करना चाहता है कि ये सब राजनीतिक कारणों से किया जा रहा है, चूँकि चुनाव नज़दीक है, चुनाव में लाभ लेने के लिए बीजेपी ऐसा कर रही है। कन्नौज में भी घटनाएं, सपा नेता अभी देखिए अरेस्ट किए गए, उनकी क्या नवाब सिंह की दुर्गति हो रही है। लेकिन आपको बता दें कि 22 तारीख डेट है इस केस की सुनवाई है। कि जैसा कि रिजल्ट भी आपको बता दूं कि इस तरह के मुकदमों में जहां पास्को होता है, जहां तीन सौ छिहत्तर होता है, लोअर कोर्ट से तो बेल नहीं मिलती, वहां से जमानत कदापि नहीं, ninety nine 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 percent केसों में होती है। यहां से खारिज ही होना है, मामले को हाई कोर्ट जाना है। एकाध परसेंट भले कभी बेल हो गई हो, हाई कोर्ट में ट्रायल चलेगा और कैसे भी कम मान लीजिए निर्दोष होता है अपराधी, तब भी दो चार पाँच साल तो जेल में उसको रहना ही पड़ता है। हालांकि आने वाले समय में जैसा कि आपको चुनाव है, सत्ता पक्ष कितना इसका लाभ उठा पाता है और विपक्ष मजबूती से अपनी बात को कितना रख पाता है, अपने को निर्दोष बता सकता है, मतलब कि सत्ता पक्ष को राजनीतिक लाभ लेने से रोक सकता है, ये आने वाला वक्त बताएगा। हालांकि अवधेश प्रसाद जो सपा सांसद है यहाँ के, उनका करीबी है, भाई सगा सपा का नगर अध्यक्ष था तो करीबी होने हैं। बहुत से आरोप लगाए जा रहे हैं अवधेश प्रसाद के ऊपर, लेकिन अवधेश प्रसाद ने तो फिलहाल इस मैटर पे चुप्पी साध लिया है। अखिलेश यादव ने तो इतना भी कहा कि DNA की जांच हो जानी चाहिए। और कुछ छुटभैया नेता ayodhya के बहुत तेज कूद रहे हैं, लेकिन अवधेश प्रसाद चूंकि मजे खिलाड़ी है राजनीति से, उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा है। देखिए आगे क्या होता, होता है। बाईस तारीख को डेट लगी है, उसके बाद दोनों वकीलों से मैं बात करूंगा, उन्होंने अपने क्या दलीलें पेश की ये मैं आपको जानकारी दूंगा। देखते रहिए Ayodhya Darpan। नमस्कार।